प्यारे बच्चों, चलिए आज हम फिर से Class 10th के लिए सब्जेक्ट मैथ को हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसा कि प्यारे बच्चों, हम लोग एक्सरसाइज मैथ के NCERT से 4.3 एक्सरसाइज को कर रहे थे, वहीं से हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं। जैसा कि प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 4.3 में हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 तक के डिस्कस कर लिया था। ये क्वेश्चन नंबर 2 तक बहुत सारे लोग बनाए भी हैं और उनका सही आंसर हुआ है। चलिए तीसरे नंबर से हम लोग आगे देखते हैं। तो तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्न समीकरणों का मूल ज्ञात कीजिए। तो तीसरा का पहला क्वेश्चन ऐसा है, x minus one by x बराबर थ्री। प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख पाएंगे x minus a one by x बराबर थ्री है और कॉमा करके x does not equal to zero है, तो इसका कोई वैल्यू नहीं है, मैंने इसको निगलेक्ट करके चलना है। यहीं तक सवाल है आपका, x minus one by x बराबर थ्री, यहीं तक सवाल है। तो हम लोग आगे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले प्यारे बच्चों, इसको करना क्या है, बट्टा में वन बना लीजिए और वन और एक्स का एलसीएम कितना होगा, एक्स, और ये हो जाएगा ऊपर एक्स स्क्वायर माइनस एक्स से एक्स कटेगा वन बार में बराबर में तीन, यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन बट्टा एक्स, इसको तीन बट्टा एक लिख सकते हैं प्यारे बच्चों। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस वन को एक से गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस वन बराबर तीन को एक्स से गुना करेंगे तो थ्री एक्स। इस तरीके से ब-, इधर वाला थ्री एक्स इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक माइनस थ्री एक्स बराबर जीरो। अब इस यहाँ के बाद से आपको क्या करना है, आपको ए का मान लिखना है प्यारे बच्चों, वन हो जाएगा, बी का वैल्यू देख पा रहे होंगे एक्स वाला होता है तो माइनस थ्री हो जाएगा और सी का वैल्यू हो जाएगा प्यारे बच्चों माइनस वन। यहाँ से आप ए का वैल्यू, बी का वैल्यू, सी का वैल्यू, तो सबसे पहले आप डी निकालिएगा। डी का वैल्यू इसलिए डी निकालते हैं ताकि चेक करने के लिए कि मूलों का अस्तित्व है कि नहीं है। अगर होगा तब आप एक्स का फार्मूला लगा दीजिएगा minus b plus minus root d बटा में टू ए। तो प्यारे बच्चों, यहाँ के बाद आप आगे सॉल्यूशन कर लीजिएगा और फिर आपने खुद से आंसर मैच कीजिएगा और बनाकर हमें जो हम अधूरा क्वेश्चन छोड़ रहे हैं कि आपको आगे सॉल्व करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप सब चीज़ समझ ही रहे हैं, सिर्फ हमको हिंट्स कर देना है। यहाँ से ए बी सी निकल गया तो डी निकाल लीजिए और एक्स का वैल्यू निकाल दीजिए। अगर यहाँ पूरा पूरा वर्गमूल निकलता है तो निकालना है, नहीं तो छोड़ देना है। चलिए आगे देखते हैं तीसरा का दूसरा क्वेश्चन। ये तीसरा का दूसरा क्वेश्चन है। तीसरा का दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है जरा देखिए, one by x plus four minus one by x minus seven बराबर ग्यारह बटा तीस। प्यारे बच्चों इधर देख लीजिए, यहाँ पे भी x does not equal to minus four seven है, तो इसका कोई मतलब नहीं है, सवाल जो है यहीं तक है, one by x plus four minus one by x minus seven बराबर ग्यारह बटा तीस। अब इसको हम लोग कैसे सॉल्यूशन करेंगे, तो जरा क्वेश्चन को देखिए। ये क्वेश्चन है तीसरा का दूसरा।
इसको जब भी हम लोग सॉल्यूशन करेंगे तो करेंगे क्या, सबसे पहले कि नीचे वाला को x plus four को और x minus seven को एलसीएम लेंगे, तो x plus four और x minus seven LCM हो जाएगा। अब x plus four से x plus four कटेगा तो क्या बचेगा, x minus seven और ऊपर में माइनस है। अब की बार x minus seven x minus seven कटेगा तो क्या बचेगा, x plus में फोर बराबर कितना प्यारे बच्चों, ग्यारह बटा तीस। फिर उसके बाद करेंगे क्या, x minus seven तो x minus seven, अभी माइनस प्लस कितना होता है, क्योंकि माइनस बाहर है तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस प्लस माइनस एक्स और माइनस प्लस माइनस फोर, और नीचे वालों को ज़रा गुना कर लीजिए, x और x को गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर, एक्स को माइनस सेवन से गुना करेंगे तो माइनस सेवन एक्स, फोर को x से गुना करेंगे तो फोर एक्स, फोर को सेवन से गुना करेंगे तो माइनस ट्वेंटी एट, क्योंकि यहाँ प्लस में फोर है यहाँ माइनस में है, बराबर कितना होगा प्यारे बच्चों, ग्यारह बटा तीस। जरा ऊपर कैलकुलेशन कर लेते हैं तो x plus में है और ये माइनस में है तो कट जाएगा। अब ये माइनस सात और माइनस चार मिलके कितना हुआ, माइनस ग्यारह बटा में एक्स स्क्वायर, एक्स और एक्स को एक साथ जोड़ घटाव करते हैं तो माइनस सेवन एक्स है और ये प्लस फोर एक्स है, तो कुल मिलाकर कितना हुआ माइनस थ्री एक्स, सात और चार है तो यहाँ माइनस है तो माइनस थ्री एक्स और फिर माइनस ट्वेंटी एट बराबर में प्यारे बच्चों ग्यारह बटा तीस। फिर करते क्या है प्यारे बच्चों कि हम लोग तिरछा तिरछी गुना करते हैं। तिरछा तिरछी गुना करते हैं का मतलब क्या, ग्यारह को इतना से गुना करेंगे और इसको इतना से गुना करेंगे तो यहाँ हो जाएगा ग्यारह इंटू ब्रैकेट दे दिए तो ग्यारह को इतना से मल्टीप्लाई करना है तो minus three x minus twenty eight बराबर माइनस ग्यारह को तीस से मल्टीप्लाई करना है, तिरछा तिरछी गुना हो गया। प्यारे बच्चों जब गुना में अगर दोनों तरफ रहता है तो ग्यारह से ग्यारह कैंसिल हो जाएगा, तो कुल मिलाकर क्या बचेगा, x square minus three x minus twenty eight बराबर यहाँ है क्या, माइनस तीस। प्यारे बच्चों इसको अगर इधर लाएंगे तो ये माइनस के बजाय इधर हो जाएगा प्लस और इधर कितना बच जाएगा जीरो, तो कुल मिलाकर हो जाएगा x square minus three x minus twenty eight plus तीस बराबर में जीरो। अब ऐसा करने से इधर क्या बन गया, एक्स स्क्वायर यहाँ हो जाएगा माइनस थ्री एक्स और यह minus twenty eight plus thirty है तो इसको कितना करने से आएगा टू बराबर जीरो। प्यारे बच्चों अब यहाँ तक के हम सॉल्यूशन कर दिए हैं इस क्वेश्चन को। अब यहाँ से तो आपको आइडिया लग गया कि ए का वैल्यू हो जाएगा वन, बी का हो जाएगा माइनस थ्री और सी का वैल्यू हो जाएगा टू। तो सबसे पहले इससे सॉल्व करके आप डी का मान निकालिएगा और डी का मान अगर अस्तित्व होगा तब एक्स का वैल्यू याद ही है, ये formula minus b plus minus root d by two a से निकाल लीजिएगा। तो इस तरीके से तीसरा का पहला और दूसरा हम अधूरा क्वेश्चन बनाए हुए हैं, यानी कि इस सवाल ऐसा था, इसको सॉल्यूशन करते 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 इस रूप में लाएं। इस रूप में लाने के बाद ए बी सी पता हो गया, अब इस इतना के आगे हमें डी निकालना है और तब एक्स का वैल्यू निकालना है। तो प्यारे बच्चों हम तीसरा के पहला और दूसरा में हिंट्स कर दिए हैं अधूरा तक, और इसके आगे सॉल्व करके आप हमें ग्रुप में ज़रूर सेंड कीजिए ताकि देखते हैं कितने लोगों को सही आंसर आ रहा है। ठीक है, अब आगे आते हैं चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो चौथा नंबर आप अच्छे से पढ़िए क्वेश्चन, क्योंकि सवाल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है चौथा नंबर, क्योंकि लैंग्वेज प्रॉब्लम है। प्यारे बच्चों अब जो क्वेश्चन आ रहा है चौथा देख पा रहे होंगे, चौथा, पांचवा, छठा, आगे जितना भी क्वेश्चन है वो भाषा वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपको अपने से कुछ मानना पड़ेगा। जैसे देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से पाँच वर्ष बाद आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटा तीन है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। किसका आयु? तो रहमान का आयु। तो सबसे पहले आप मानिए कि माना कि रहमान की आयु बराबर एक साल, एक साल या एक वर्ष, जो भी एक साल मान लिए। फिर क्या बोल रहा है यहाँ पे देखिए, तीन वर्ष पूर्व, तीन वर्ष पूर्व बोल रहा है, तो यहाँ पे फिर लिखिएगा तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु, यानी कि अभी रहमान की आयु कितना है प्यारे बच्चों, एक्स है, और तीन साल पहले कितना होगा, तो एक्स में तीन साल घटा देंगे। फिर क्या बोल रहा है कि पाँच वर्ष बाद, तो अब फिर से उसके नीचे लिखिएगा पाँच वर्ष बाद रहमान की आयु, तो पाँच साल बाद कितना होगा, जब अभी वर्तमान का माना कि रहमान की, यहाँ पे लिख दीजिएगा वर्तमान, वर्तमान का मतलब होता है अभी, माना कि रहमान का वर्तमान आयु कितना एक्स माने है, तो तीन साल पहले कितना एक्स माइनस तीन वर्ष का होगा, और अभी कितना होगा, तो वर्तमान जब एक्स है तो पाँच साल के बाद एक्स प्लस पाँच होगा, एक्स प्लस पाँच वर्ष। फिर प्रश्न से क्या बोल रहा है, प्रश्न से देखिए, प्रश्न से बोल रहा है कि आयु के व्युत्क्रम, देखिए तीन वर्ष पहले का भी व्युत्क्रम और पाँच वर्ष बाद का भी व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा। जैसे अगर हम बोले कि आप बताइए चार का व्युत्क्रम क्या होगा, तो एक बटा चार, आठ का व्युत्क्रम क्या होगा, तो एक बटा आठ। व्युत्क्रम का मतलब होता है एक बटा में उतना, ठीक है। तो यहाँ बोल रहा है कि तीन वर्ष पहले रहमान की आयु का व्युत्क्रम, तो तीन वर्ष पहले रहमान कितना है, एक्स माइनस थ्री, अब इसका व्युत्क्रम करेंगे तो एक्स माइनस थ्री हो जाएगा, इसका व्युत्क्रम हो गया, यानी कि तीन साल पहले का ये व्युत्क्रम हो गया। व्युत्क्रम का मतलब होता है प्यारे बच्चों उसको बटा कर देना, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे चार का व्युत्क्रम एक बटा चार, उसी तरीके से यहाँ पे बोला कि तीन वर्ष पहले, तीन वर्ष पहले जितना था उसका व्युत्क्रम किए, और फिर बाद में ये भी बोल रहा है कि पाँच वर्ष पश्चात आयु का व्युत, पश्चात का मतलब बाद में, तो पाँच वर्ष बाद वाला ये है, इसको भी व्युत्क्रम करना है तो एक्स प्लस पाँच, इसको भी व्युत्क्रम कर दीजिए। और फिर बोल रहा है कि व्युत्क्रम का योग, का योग का मतलब व्युत्क्रम करके जोड़ने पर एक बटा तीन आ रहा है। यहाँ पे देखिए योग एक बटा तीन आ रहा है। तो प्यारे बच्चों अब ये समीकरण बन गया। अब इस समीकरण को सॉल्व करना है, क्या करना है, आप इसको पहले अच्छे ढंग से इसको इसको एलसीएम लीजिए, तो x minus three, x minus five, sorry x plus five, x minus three से एक्स माइनस थ्री कटेगा तो ये ऊपर क्या बचेगा, एक्स प्लस फाइव, और एक्स प्लस फाइव से एक्स प्लस फाइव कटेगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स माइनस थ्री बराबर में एक बटा तीन। अब क्या हम लोग करते हैं, तो ऊपर वाला का अलग सॉल्यूशन करते हैं, नीचे वाला का अलग सॉल्यूशन करते हैं। तो क्या बनेगा, x minus three, x plus five, और यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस फाइव और plus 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 x plus minus minus three बराबर एक बटा तीन। प्यारे बच्चों एक्स एक्स को एक साथ जोड़ते हैं तो एक्स एक्स मिलके हो जाएगा टू एक्स, और पाँच में से तीन गया तो हो जाएगा दो बट्टा में एक्स और एक्स का गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर, क्योंकि यहाँ क्या है बीच में गुना है, एक्स को फाइव से गुना कीजिए तो फाइव एक्स माइनस थ्री को एक्स से minus three x minus three को प्लस पाँच से तो माइनस प्लस माइनस पंद्रह बराबर में एक बटा तीन। अब इसको ज़रा अच्छा से लिख लेंगे तो हो जाएगा टू एक्स माइनस टू बटा एक्स स्क्वायर, पाँच में से तीन गया कितना, टू एक्स माइनस पंद्रह बराबर एक बटा तीन। अब तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो क्या होगा, तीन से इसको गुना करना पड़ेगा तो तीन टू एक्स माइनस टू बराबर, इसको जब एक से गुना करेंगे तो यही ना बचेगा x square plus two x minus पंद्रह। प्यारे बच्चों आप देख पा रहे होंगे तीन दूना का छः एक्स माइनस में कितना छः बराबर x square plus two x minus पंद्रह। फिर क्या करेंगे, इसको और इसको उधर ले जाएंगे तो यहाँ हो जाएगा जीरो बराबर, जब इसको उधर ले जाएंगे तो माइनस में छः एक्स हो जाएगा, अब इसको उधर ले जाएंगे तो प्लस में छः हो जाएगा, और बाकी इधर वाला तो वैसे ही रहेगा plus x square plus two x minus पंद्रह। तो ज़रा अच्छा से अब देख लेंगे तो यहाँ वाला को हम बराबर में इधर देख लीजिए, इधर बराबर जीरो कर दिए क्योंकि एक साइड जीरो है और एक्स स्क्वायर तो अकेला है तो यहाँ लिख दीजिए एक्स स्क्वायर। फिर देखिए एक्स वाला कौन कौन है, तो ये माइनस में छः एक्स है और ये प्लस में टू एक्स है, तो क्या आएगा, तो माइनस फोर हो जाएगा क्योंकि छः माइनस में है, दो है प्लस में, तो माइनस फोर एक्स। फिर पंद्रह प्लस में छः है, ये माइनस में पंद्रह है, तो यहाँ हो जाएगा माइनस नौ।
प्यारे बच्चों यहाँ से करने के बाद आपको ए का वैल्यू पता चल गया वन, बी का वैल्यू हो जाएगा माइनस फोर, सी का वैल्यू हो जाएगा माइनस नौ। यहाँ के बाद से आपको एक्स का मान निकालना है। अब एक्स का मान निकालना है तो दो गो आएगा एक्स का मान, ठीक है। अब एक्स का वैल्यू दो ठो आएगा तो एगो प्लस में आएगा एगो माइनस में आएगा, तो माइनस वाला थोड़े ना किसी का उम्र, रहमान का आयु कभी भी माइनस में हो सकता है नहीं, तो उसको वो वाला आंसर नहीं होगा, प्लस वाला जो आएगा वही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक ठो आएगा माइनस में आंसर एक्स का मान, एगो प्लस में आएगा तो माइनस वाला अमान्य उत्तर हो जाएगा, प्लस वाला हम लोगों का सही हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों इस तरीके से हम लोग इसको क्वेश्चन को सॉल्यूशन करेंगे, यानी कि यहाँ के बाद से आप डी निकालिएगा, डी निकालने के बाद आप एक्स का मान निकालिएगा। तो इस तरीके से हम लोग चौथा क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा क्वेश्चन। जरा अच्छा से देखिए पांचवा क्वेश्चन क्या बोल रहा है। पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है एक क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए गए अंकों का योग यदि उसके गणित में दो अंक अधिक होते हैं, तीस है, यदि उसके गणित के में दो अंक अधिक मिलते और अंग्रेजी में दो अंक कम मिलते तो क्या बोल रहा है कि गुणनफल 210 होता। तो सबसे पहला बात, सवाल यहाँ पे समझिए क्या बोल रहा है कि एक शेफाली नाम की कोई लड़की है, अच्छा वो एक क्लास टेस्ट में गणित का भी एग्ज़ाम देती है और अंग्रेजी का भी एग्ज़ाम देती, गणित का और अंग्रेजी दोनों का एग्ज़ाम देती है और दोनों का योग कितना आता है थर्टी। अच्छा, जब दोनों का थर्टी आ रहा है यानी कि गणित का भी और अंग्रेजी का भी, तो ऐसा मानिए पांचवा क्वेश्चन में कि माना कि शेफाली द्वारा गणित में प्राप्त अंक, गणित में प्राप्त अंक कितना है, गणित में प्राप्त अंक मान लीजिए एक्स। तो हम लोग जानते हैं कि गणित में जब वो एक्स नंबर लाई होगी, तब गणित में जब एक्स लाई होगी तो अंग्रेजी में कितना लाई होगी, क्योंकि गणित और अंग्रेजी को मिला के टोटल कितना है, टोटल तीस है, यानी कि गणित और अंग्रेजी में टोटल मिलाकर तीस है और हम यहाँ पे गणित में मान लिए एक्स, इसलिए अंग्रेजी में प्राप्त अंक कितना होगा, अंग्रेजी में प्राप्त अंक कितना हो जाएगा, तो तीस माइनस एक्स, क्योंकि प्यारे बच्चों अगर दोनों को मिलाकर हमें एक्स होना चाहिए, तीस होना चाहिए, तो अगर एक्स मान लिए हैं पहला को तो दूसरा कितना होगा, थर्टी माइनस एक्स। फिर क्या बोल रहा है कि एक क्लास टेस्ट में गणित और अंग्रेजी में योग तीस है, यदि गणित में दो अंक अधिक होता, गणित में कितना अंक अधिक होता है, दो अंक, तो फिर लिखेगा यदि गणित में दो अंक अधिक हो, यानी गणित में कितना अंक होना चाहिए अधिक, दो अंक, तो हम माने कितना है गणित में x, तो दो अंक अधिक हो जाएगा तो एक हो जाएगा x प्लस टू। फिर क्या बोल रहा है सवाल में, अंग्रेजी में तीन अंक कम होते हैं, तो तीन अंक कम होते हैं तो अंग्रेजी में भी कितना है तीस माइनस एक्स। तो यहाँ लिखिएगा फिर से, यदि अंग्रेजी में तीन अंक कम हो, अगर अंग्रेजी में तीन अंक कम होगा तो अभी हो जाएगा तीस माइनस एक्स तो अभी है, अब इसमें से तीन कम कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, तो तीस में से तीन गया सत्ताईस माइनस एक्स, क्योंकि एक जाति वाला लोग घटता है, जुड़ता घटता है, तो तीस में से तीन गया सत्ताईस और माइनस एक्स। तो इस तरीके से फिर क्या बोल रहा है कि अब तो उनके अंकों का गुणनफल, देखिए गुणनफल दो सौ दस है, तो अब लिख दीजिएगा यहाँ से प्रश्न से, प्रश्न से बोल रहा है कि दोनों का गुणनफल मतलब इसका और इसका गुणों को गुना किया जाए तो देखिए कितना आ रहा है के लिए बोल रहा है दो सौ दस। तो यहाँ पे x प्लस टू को प्रश्न बोल रहा है कि x प्लस टू दो अंक अधिक होता है और इसमें तीन अंक कम होता है, तब गुणनफल कितना हो जाएगा दो सौ दस। तो प्यारे बच्चों अब यहाँ से आप खुद से सॉल्यूशन कर सकते हैं। कैसे, तो x को सत्ताईस से गुना करेंगे तो x को सत्ताईस से हो जाएगा सत्ताईस एक्स, अब x को माइनस एक्स से तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब टू को सत्ताईस से तो ये हो जाएगा चौवन, अब टू को माइनस एक्स से तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स बराबर में दो सौ दस। अब यहाँ देख पा रहे होंगे कि एक्स स्क्वायर को सबसे पहले लिखते हैं तो माइनस एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे सत्ताईस एक्स में से दो एक्स गया तो कितना एक्स हो गया, प्लस में बचेगा पच्चीस एक्स, और यहाँ पे चौवन है तो चौवन, और इधर दो सौ दस प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस दो सौ दस बराबर में जीरो। कुल मिलाकर कितना हो जाएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस एक्स, अब यहाँ चौवन और दो सौ दस को घटाना है तो यहाँ प्लस में चौवन है माइनस में दो सौ दस है तो घटाकर कितना आ जाएगा माइनस में एक पाँच एक छः पाँच ग्यारह एक सौ छप्पन आ जाएगा बराबर जीरो। तो प्यारे बच्चों जब यहाँ पे ये चीज़ आ गया तो अब आप खुद से भी निकाल सकते हैं कि ए का वैल्यू कितना हो गया माइनस एक, बी का वैल्यू पच्चीस, सी का वैल्यू माइनस एक सौ छप्पन। तो इससे भी निकाल सकते हैं, नहीं तो गुणनखंड हो रहा है तो गुणनखंड द्वारा भी निकाल सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा है। तो ए का वैल्यू, बी का वैल्यू और सी का वैल्यू आ गया तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आप निकाल दीजिएगा। तो एक्स का वैल्यू निकालिएगा तो यहाँ पे क्या बोल रहा है सवाल में, दोनों विषयों में प्राप्त अंक क्या होगा। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों एक्स का वैल्यू निकालिएगा तो एगो प्लस में होगा और एगो माइनस में होगा, ठीक है। तो माइनस वाला नहीं लेना है, एक्स वाला कौन सा लेंगे जो प्लस में आएगा। तो जो एक्स का मान प्लस में आएगा वो हो जाएगा गणित में, ठीक है, समझ रहे हैं, वो हो जाएगा गणित में, और जो एक और आएगा, यानी कि इसका दो आंसर आएगा। एक बोल रहा है कि गणित में प्राप्त अंक कितना हुआ और अंग्रेजी में प्राप्त अंक कितना, तो प्लस वाला का ही आंसर। अगर मान लिया जाए कि दोनों प्लस में होता तो एक बार एक्स का मान रख दीजिएगा, यानी कि सिंपल इसको आप डी निकालिएगा फिर एक्स निकालिएगा तो एगो प्लस में आएगा एगो माइनस में आएगा। अगर मान लिया जाए माइनस में आता है तब तो ये लफड़ा खत्म, एक्स का मान एक एक होगा। जब एक्स का मान हो गया तो गणित में पता चल गया, तो अंग्रेजी में निकालने के लिए तीस में से एक्स के मान घटा दीजिएगा, क्योंकि दोनों में पूछ रहा है। देखिए दोनों विषयों में प्राप्तांक अंक ज्ञात कीजिए दोनों विषय में, तो जो एक्स का मान आएगा वो हम लोगों को गणित में आएगा, और जब उसको तीस में से घटाएंगे तब ना अंग्रेजी में आएगा। इसलिए अगर मान लिया जाए कि x का वैल्यू दो गो प्लस में आता, यानी कि प्लस आठ आ जाता और प्लस दस में आ जाता, दोनों प्लस में हो जाता, ठीक है, तब क्या करेंगे, तो एक बार आठ रख के एक बार एगो आठ हो जाएगा और एगो तीस में से आठ गया तो बाईस हो जाएगा, और एक बार दस रखेंगे तो एक बार हो जाएगा दस और तीस में से दस गया तो बीस। तो ऐसे आंसर करेंगे। हम आठ और बाईस अपने खुद से ले रहे हैं, अगर मान लिया जाए कि दोनों प्लस में होगा तब वैसे ही करेंगे, दोनों को मान को लेंगे, तब मेरा दो दो गो का जोड़ा दो गो आंसर आ जाएगा, और नहीं तो एगो माइनस आ जाएगा तब तो ये मामला खत्म, सिर्फ प्लस को ले लेंगे और यूज कर लेंगे। तो प्यारे बच्चों इस तरीके से हम लोग पांचवा क्वेश्चन तक के सॉल्व किए। चलिए आइए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन। चलिए छठा क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है। एक आयताकार खेत, तो प्यारे बच्चों छठा नंबर में एक आयताकार खेत बनाइए। एक आयताकार खेत हो गया, ठीक है, जिसमें ये हो गया सबसे लंबा और ये हो गया चौड़ाई, ठीक है। तो आयताकार में, आयत में तो दो ही चीज होता है, लंबाई और चौड़ाई। अब इसमें बोल क्या रहा है, एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से सात मीटर, साठ मीटर अधिक लंबा है, छोटी भुजा से। तो प्यारे बच्चों एक आयत में लंबाई और चौड़ाई दोनों होता है, तो लंबाई और चौड़ाई में कौन बड़ा होता है, तो लंबाई होता है बड़ा और चौड़ाई होता है छोटा। तो सवाल क्या बोल रहा है कि जो आयताकार में छोटी भुजा है मतलब कि चौड़ाई, उससे विकर्ण जो है वो कितना ज़्यादा है, साठ ज़्यादा है। तो उसके नीचे लिख लीजिएगा, माना कि छोट आयत, आयत का छोटी भुजा यानी कि इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, चौड़ाई बराबर एक्स मीटर, ठीक है, एक्स मीटर माना। तो जब चौड़ाई एक्स हो गया यानी कि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई इसको एक्स मान लिए, यहाँ से यहाँ तक चौड़ाई हो गया एक्स, तब अब विकर्ण बराबर कितना हो जाएगा, तो आयत का विकर्ण कितना बोल रहा है, देखिए यहाँ पे सवाल बोल रहा है कि आयत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से, खेत का विकर्ण जो है छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है, तो ये जो विकर्ण है ये विकर्ण कितना हो जाएगा, तो छोटी भुजा तो हम x माने हैं, तो यहाँ हो जाएगा x plus साठ मीटर, यानी कि ये जो विकर्ण हो जाएगा इसको लिख देंगे x plus साठ, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है प्यारे बच्चों, आगे देखते हैं। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो, देखिए बड़ी भुजा का मतलब ये बड़ी भुजा है और छोटी भुजा से ये जो है 30 मीटर अधिक है, तो अब लिखेंगे और बड़ी भुजा, बड़ी भुजा का मतलब प्यारे बच्चों क्या, लंबाई ना, तो लंबाई कितना हो जाएगा, तो छोटी भुजा से ये वाला जो है बड़ी भुजा 30 अधिक है, तो x plus तीस मीटर, यानी कि प्यारे बच्चों x plus तीस हो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। और प्यारे बच्चों अब हम लोग को तो सब कुछ पता चल गया, तो अब हम इसका नाम दे देते हैं ए बी सी। और ए बी सी में हमेशा जानते हैं कि आयत में हर एक कोण जो है 90 90 डिग्री का होता है, तो ए बी सी भी एक तरह का समकोण त्रिभुज बनेगा। तो यहाँ से लिखिएगा चित्र से, चित्र से त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। क्यों समकोण त्रिभुज है? और जब समकोण त्रिभुज है तो इसमें सबसे बड़ी भुजा हो जाएगी कर्ण, कर्ण का मतलब ए सी। तो पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से जब पाइथागोरस प्रमेय पढ़े होंगे तो उसमें हम लोग पढ़े होंगे कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो कर्ण इसमें कौन है फिगर में, ए सी, तो यहाँ लिखिएगा ए सी का स्क्वायर बराबर लंब कौन है, तो लंब बी सी है, तो यहाँ लिखिएगा बी सी का स्क्वायर। आधार कौन है, तो आधार ए बी है, तो ए बी का स्क्वायर। अब आप देख पा रहे होंगे ए सी का स्क्वायर, तो ए सी कितना है, एक्स प्लस साठ, तो यहाँ लिखिएगा एक्स प्लस साठ का होल स्क्वायर बराबर बी सी का स्क्वायर, तो बी सी कितना है, तो बी सी को हम माने हैं एक्स, तो यहाँ लिख दीजिएगा x square plus A B का स्क्वायर, तो ए बी का स्क्वायर का मतलब एक्स प्लस तीस का स्क्वायर, ए से लेकर बी तक है एक्स प्लस तीस, तो यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस तीस के होल स्क्वायर। प्यारे बच्चों ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लगाइए, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B, two A के जगह पे एक्स, बी के जगह पे साठ, प्लस बी स्क्वायर का मतलब साठ का स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर ऐसे ही है, फिर प्लस अब की बार ए प्लस बी का होल स्क्वायर यहाँ पर भी लगाना है, यानी एक्स प्लस तीस का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस इसके लिए हम लगा रहे हैं क्योंकि ये वाला एक्स स्क्वायर अलग है तो यहाँ लिख चुके हैं। अब इसके लिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square sorry two A B, तो two into x into thirty plus thirty का क्या स्क्वायर। तो कुल मिलाकर यहाँ अब क्या बन जाएगा, तो एक्स स्क्वायर प्लस साठ को दो से मल्टीपल करेंगे तो कितना बनेगा, साठ दूना के एक सौ बीस एक्स प्लस साठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस सौ बराबर एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर प्यारे बच्चों दोनों को मिला देंगे तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। तीस को दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा साठ एक्स प्लस तीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ सौ। ठीक है, तो यहाँ पे अब कितना बच जाएगा, तो हम क्या जानते हैं प्यारे बच्चों कि जितना भी चीज़ है या तो एक तरफ जीरो होना चाहिए, तो इधर वाला चाहे इधर वाला, किधर भी हमको जीरो होना चाहिए। तो क्या करेंगे, इधर वाला जितना चीज़ भी दिख रहा है, यानी कि ये चीज़ जितना भी दिख रहा है टू एक्स स्क्वायर प्लस साठ एक्स प्लस नौ सौ, तीनों को इधर लाएंगे। तो पहले इधर वाला लिख लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ बीस एक्स प्लस छत्तीस सौ, और इसको जब लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर, इसको इधर लाएंगे तो माइनस साठ एक्स, इसको इधर लाएंगे तो माइनस में नौ सौ बराबर में हो जाएगा। एक तरफ जीरो बनाना है, आप इसको भी उधर ले जाके इधर जीरो बना सकते हैं, किधर भी आप ले जा सकते हैं। तो आप देखिए एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर के साथ जोड़ घटाव होता है, तो यहाँ पे आप देखे देख पाएंगे तो एक्स स्क्वायर और minus two x square x जाति का है, तो यहाँ कितना बनेगा, यहाँ बनेगा माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, ये वाला। और एक्स एक्स कहाँ कहाँ है, तो एगो एक सौ बीस एक्स है, एगो साठ एक्स है, तो एक्स एक्स वाला को जोड़ घटाव करेंगे तो बनेगा कितना, प्लस साठ एक्स। फिर अगर आप देखें तो यहाँ पे ये छत्तीस सौ है और ये नौ सौ है, तो छत्तीस सौ में से नौ सौ अगर जाएगा तो कितना बचेगा, तो ये प्लस में है और ये माइनस में है, तो यहाँ हो जाएगा प्लस वाला का संख्या ज़्यादा है तो सत्ताईस सौ, तो यहाँ हो जाएगा सत्ताईस सौ बराबर जीरो। अब प्यारे बच्चों अब यहाँ से के तो बात समझ ही रहे हैं, यहाँ पे आप करिएगा क्या, ए का वैल्यू हो जाएगा माइनस एक, बी का वैल्यू हो जाएगा कितना साठ और सी का वैल्यू हो जाएगा सत्ताईस सौ। अब यहाँ पे आप डी निकालिएगा और फिर काम कर लीजिएगा, यानी कि या फिर D B square minus four A C से आप निकाल लीजिएगा कि कितना होता है इसका वैल्यू। फिलहाल अगर बात किया जाए तो हम लोगों को यहाँ से तो d का वैल्यू निकाल लीजिएगा कि d का वैल्यू क्या होता है, यानी a का वैल्यू माइनस वन, बी का वैल्यू साठ और c का वैल्यू सत्ताईस सौ। तो यहाँ से आप d का वैल्यू निकाल लीजिएगा कौन सा फार्मूला से, b square minus four A C से, जहाँ b का वैल्यू है साठ, a का वैल्यू माइनस एक और c का वैल्यू सत्ताईस सौ। तो इस तरीके से d का वैल्यू निकाल लीजिएगा, फिर x का वैल्यू लगा दीजिएगा minus b plus minus root d बटा में टू ए। तो प्यारे बच्चों ये जो क्वेश्चन है वो हम लोग का सॉल्यूशन हो जाएगा। जैसा कि जानते हैं एगो प्लस में आएगा एगो माइनस में आता है। अगर माइनस में आएगा तब तो उसका वैल्यू रखना ही नहीं है। जब x का वैल्यू आ जाएगा प्लस में तो वो x किसको माने है, जरा यहाँ पे देख लीजिए, x जो है छोटी भुजा माने हैं। और हम लोगों को यहाँ सवाल में क्या बोल रहा था कि खेत की भुजाएं ज्ञात करें। भुजाएं का मतलब क्या, लंबाई और चौड़ाई। तो हम लोग को जो आएगा x का वैल्यू चौड़ाई ना होगा, तो लंबाई निकालने के लिए क्या करेंगे, तीस ऐड करना है, क्योंकि वो बड़ी भुजा है। तो इसलिए यहाँ पे जो आएगा प्लस में उसका वैल्यू मान लेना है सही, और माइनस में आएगा तो उसका तो खैर निगलेक्ट हो जाएगा, और उसमें फिर तीस ऐड कर देंगे तो वो हो जाएगा लंबाई। तो इस तरह से हम लोगों को भुजाएं ज्ञात करें। भुजाएं का मतलब प्यारे बच्चों हो गया लंबाई और चौड़ाई दोनों। तो जो हमें x का वैल्यू आएगा वो तो चौड़ाई होगा, और चौड़ाई में जब तीस ऐड कर देंगे तब हम लोगों को लंबाई पता चल जाएगा। तो इस तरीके से प्यारे क्वेश्चन हम लोग, प्यारे बच्चों हम लोग छठा क्वेश्चन को सॉल्यूशन करेंगे और इसका आंसर जरूर बनाकर भेजेंगे जो हम अधूरा कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। प्यारे बच्चों देखिए अगला सातवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है। छठा क्वेश्चन तक अभी हम लोग किए। दो संख्याओं के वर्गों का अंतर 180 है। दो गो संख्या है और दोनों का वर्गों का अंतर, वर्ग का मतलब पहला का भी वर्ग करेंगे दूसरा का भी वर्ग करेंगे, जब दोनों को घटाएंगे तब कितना आएगा 180। छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे एक छोटी संख्या है और एक बड़ी संख्या है, तो आप क्या कीजिएगा यहाँ पे मानना पड़ेगा, लिखिएगा कि माना कि छोटी संख्या बराबर x तथा तथा आ, माना कि बड़ी संख्या बराबर y। यानी प्यारे बच्चों हम छोटी संख्या मान लिए x और बड़ी संख्या मान लिए y। अब क्या बोल रहे हैं सवाल में, यहाँ पे देखिए कि छोटी संख्या का वर्ग, तो छोटी संख्या का वर्ग कौन सा है, छोटी संख्या का x है। जब x का वर्ग करेंगे तब क्या बोल रहा है, x का वर्ग करने पर बड़ी संख्या का आठ गुना हो जा रहा है, तो बड़ी संख्या क्या है y, तो यहाँ हो जाएगा आठ वाई। तो ये हम लोगों को एक चीज़ मिल गया। फिर क्या बोल रहा है, फिर सवाल पहले ही बोल रहा था कि दो संख्याओं का वर्गों का अंतर 180 है। तो अब यहाँ लिखिएगा प्रश्न से दोनों संख्या का वर्ग करना है, तो दोनों संख्या का वर्ग का मतलब बड़ी संख्या का वर्ग कितना होगा, y square minus x square. दोनों संख्या का वर्ग का अंतर, अंतर का माने घटाव, कितना आता है प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख पा रहे होंगे 180 आता है तो बराबर में 180। अब आपको लग रहा होगा कि सर एक्स स्क्वायर वाई में माइनस वाई स्क्वायर भी तो कर सकते हैं, तो नहीं प्यारे बच्चों, बड़ी संख्या में से ना छोटी संख्या घटता है, छोटी में से तो बड़ी नहीं घटता है, इसलिए पहले बड़ी संख्या किए तब छोटी संख्या। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे वाई स्क्वायर के जगह पे वाई स्क्वायर रख दीजिए, माइनस एक्स स्क्वायर के, के जगह पे कितना रखना है आठ वाई, तो यहाँ रख दीजिए आठ वाई बराबर एक सौ अस्सी। अब यहाँ हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस में आठ वाई, अभी प्लस में एक सौ अस्सी है, इधर आएगा तो कितना होगा माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो। प्यारे बच्चों यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, ए का वैल्यू लिख लीजिएगा वन, बी का वैल्यू हो जाएगा माइनस आठ और सी का वैल्यू हो जाएगा कितना प्यारे बच्चों, तो माइनस एक सौ अस्सी। देख पा रहे होंगे ए बी सी निकल गया। तो यहाँ से आप डी निकाल लीजिएगा और डी निकालने के बाद आप वाई निकालिएगा। वाई कैसे, तो minus B plus minus root D बटा में टू ए, इससे निकाल लीजिएगा। अब y का भी वैल्यू हो सकता है कि प्लस में आए और माइनस में आए, कुछ में भी आए, तो आपको प्लस वाला ही आंसर लेना होता है, माइनस वाला को छोड़ना होता है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि देखिए दोनों संख्या ज्ञात कीजिए, दोनों संख्या ज्ञात करना है। तो यहाँ से तो y का मान कितना भी आएगा, तो y का मान जितना आएगा तो आप इस समीकरण में पुट कर दीजिएगा। Y का मान चार आएगा चाहे पाँच आएगा, कुछ भी आएगा, तो समीकरण वन में रख के x का मान निकाल दीजिएगा। तो इस तरीके से x और y दोनों का मान निकल जाएगा। यानी दोनों संख्या ज्ञात करना है तो जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो y का मान आएगा। अब y का मान हो सकता है कि प्लस में भी आए और माइनस में भी आए, तो माइनस वाला तो आंसर नहीं करना है, प्लस वाला लेना है, तो y का मान प्लस वाला आंसर हो जाएगा। लेकिन दोनों संख्या निकालना है तो x का भी तो मान निकलेगा, तो x का मान कैसे निकलेगा, तो आप चलिएगा समीकरण x से और y के मान रख के और x का मान निकाल दीजिएगा। और x का वैल्यू कैसे निकलेगा, तो y का वैल्यू रख के पहले गुना कर लीजिएगा, फिर इधर वर्ग है तो ये हटता है तो इन वर्गमूल चढ़ जाता है, तो इस तरीके से x का वैल्यू भी निकल जाएगा। तो प्यारे बच्चों सात तक के क्वेश्चन को हम अधूरा आपको एक हिंट्स के तौर पे बताए हैं, और इस सात तक के क्वेश्चन को आप ज़रूर से ज़रूर पूरा पूरा सॉल्व करके भेजिए और फिर हम चेक करेंगे। तो आज की क्लास को इतना ही तक रहने दीजिए, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।